नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दीपक मिश्रा। बंसल न्यूज की खास पेशकश में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि AYUSHMAN में हम हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर चर्चा करते हैं और उससे संबंधित जानकारी देते हैं। और इसी कड़ी में AYUSHMAN में आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर गणेश धानुका, जो बंसल हॉस्पिटल में नेफ्रोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर धानुका, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
तो आज हम बात करने वाले हैं किडनी की बीमारियों से आखिर कैसे बचें, किडनी की बीमारियों से कैसे हम बचें और क्या उसके डूज एंड डोंट्स हैं, वो डॉक्टर्स हमें बताएँगे। डॉक्टर गणेश हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में। तो अगर आपके भी मन में इससे जुड़े कुछ सवाल हैं, कुछ जिज्ञासा है, तो AYUSHMAN कार्यक्रम के दौरान आप सीधे हमसे जुड़ सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। टेलीफोन नंबर्स लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप सीधा नंबर्स पर कॉल करके सवाल पूछ सकते हैं डॉक्टर गणेश से और सलाह ले सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं चर्चा की AYUSHMAN में। डॉक्टर गणेश, सबसे पहले जाहिर है मैं यही पूछूँगा आपसे, चूंकि किडनी हमारे शरीर का एक ऐसा अंग है जो वाकई बहुत, जिसकी डिमांड रहती है, किडनी का जब जिक्र होता है तो इंसान बहुत अलर्ट हो जाता है। तो किडनी को लेकर सबसे पहले कि आखिर किडनी की तमाम जिस तरह की बीमारियां होती है, कैसे किडनी की बीमारियों से हम अपना ख्याल रख सकते हैं, कैसे बच सकते हैं?
देखिए क्या होता है, किडनी की जो बीमारियां होती है एक तरीके से साइलेंट किलर होती है, जो जिसके लक्षण शुरुआती दौर में नहीं आते हैं। जब किडनी पूरी तरीके से फेल हो जाती है तो लक्षण आते हैं। तो ऐसी बीमारियों में मरीज़ जब एंड स्टेज पे पहुंचता है तब डॉक्टर कुछ नहीं कर पाते, तब पता चलता है कि इसको ये बीमारी है। तो उस समय मरीज़ों को सिर्फ डायलिसिस या ट्रांसप्लांट, यही दो विकल्प होते हैं जिनसे इनका इलाज हो सकता है। मगर किडनी की कई बीमारियां हैं जो अगर शुरुआती दौर में जिनका निदान और उपचार हम कर सके, वो डायग्नोज हो जाए, तो उस कंडीशन में मरीज़ को हम यह सब डायलिसिस और ट्रांसप्लांट इन चीज़ों को हम रोक सकते हैं, या किडनी की जो कार्य क्षमता है जो कम हो जाती है किडनी की बीमारियों में, उसकी जो घटने की कार्यक्षमता घटने की जो दर होता है उसको हम कम कर सकते हैं। तो यही आज का जो हमारा मेन डिस्कशन का टॉपिक है। तो इसको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक जो नॉर्मल व्यक्ति होता है जिसे हम हेल्दी एडल्ट कहते हैं, उनको किस तरीके से ख्याल रखना चाहिए, और दूसरा होता है कि जिन व्यक्तियों को किडनी की बीमारी हो चुकी है या जिनको चल रही है, उन लोगों ने अपना ख्याल कैसे रखना चाहिए जिसको उनको डायलिसिस पे या ट्रांसप्लांट पे जाने की नौबत ना आए।
हम्म।
तो जो हेल्दी एडल्ट्स होते हैं उनके लिए कुछ पाँच छः चीज़ें हैं जिनका उन्होंने खासकर ध्यान रखना होता है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है उसमें कि आपका आहार, एक संतुलित आहार लेना बहुत ज़रूरी है कि आप आपके खाने में एक प्रोटीन की मात्रा प्रॉपर बनाए रखें, खाने में जो चिकनाई वाली चीज़ें होती हैं इनको कम रखना है ताकि आपका वज़न कंट्रोल रहे, नमक कम मात्रा में लेना चाहिए, और जिन लोगों को डायबिटीज़ है उन्होंने मीठा नहीं खाना चाहिए। दूसरा है आपने पानी की मात्रा प्रॉपर तरीके से लेनी चाहिए। तीन लीटर तक पानी रोज़ाना आप सेवन कर सकते हैं। हाँ, जिन मरीज़ों को डॉक्टर ने बताया है कि आप पानी कम पीजिए, वो कम पिए। आ, पानी की मात्रा आप अगर अच्छे से पीते हैं डेली तो इससे आपकी किडनी में पथरी बनने का जो है डर वो कम हो जाता है। दूसरा होता है आपको रेगुलरली जो है एक्सरसाइज करना है, आपको व्यायाम करना है, आपके वज़न को आपको कंट्रोल में रखना है ताकि आपको हार्ट की, किडनी की बीमारियां ना हो सके, आपको डायबिटीज़ ना हो। और चौथा होता है कि आप जो अल्कोहल और तंबाकू का सेवन करते हैं इसको आपको बंद करना है, क्योंकि अल्कोहल और तंबाकू दोनों भी किडनी पे असर करते हैं, जिससे भविष्य में आपको किडनी ख़राब होने का पूरा पूरा डर होता है।
हम्म।
और लास्ट बट सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, अगर आपको अभी किडनी की बीमारी नहीं है फिर भी मैं नॉर्मल व्यक्ति से ये को ये सलाह देना चाहूँगा कि आपको रूटीन आपका किडनी का चेकअप करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
साल में एक बार आप यूरिन में आपके प्रोटीन और आपके ब्लड में क्रिएटिनिन की जांच और एक बार जीएफआर का एस्टिमेशन साल में एक बार ज़रूर करना चाहिए।
हम्म।
और ख़ासतौर उन व्यक्तियों के लिए जिनके फैमिली में आ, किसी और व्यक्ति को किडनी की समस्या है या जिनके घर में डायबिटीज़ है या उनको खुद को डायबिटीज़ है, जिनको ब्लड प्रेशर है, ऐसे व्यक्तियों को साल में एक बार आपके नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए और किडनी की जांचें करवानी चाहिए।
बहुत अच्छे से आपने बताया है तमाम डूज एंड डोंट्स। और जाहिर है कि स्मोकिंग अगर आप करते हैं, अल्कोहल ड्रिंक करते हैं तो आप उससे बचें, आप योग व्यायाम करें। इस तरह के कुछ अलग अलग डूज एंड डोंट्स सर ने बताए हैं डॉक्टर गणेश ने। एक कॉलर इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं, किशन जी हमें फोन कॉल कर रहे हैं। किशन जी कहाँ से कॉल कर रहे हैं आप?
आप व्यायाम।
जी किशन जी, सबसे पहले अपने टीवी सेट का वॉल्यूम आप बंद कर दीजिए, अपना सवाल पूछें।
जी।
जी।
किशोर कुमार पांडे बोल रहा हूँ सर।
किशोर जी कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं बालाघाट जिले से बोल रहा हूँ सर।
जी किशोर जी सवाल पूछें अपना।
जी मैंने के एफ टी करवाया सर।
जी किशन जी अपने अपने टीवी सेट का वॉल्यूम कम रखिए और अपना सवाल पूछिए, हमें आवाज मिल रही है आपकी।
उसमें मेरे यूरिन के सभी टेस्ट नॉर्मल हैं सर, किंतु यूरिन में स्मेल और गाढ़ापन रहता है सर।
हम्म हम्म। अच्छा, देखिए किशन जी, आपने जांच करवाई है और आप बता रहे हैं कि सभी नॉर्मल है, लेकिन फिर भी यूरिन में आपके स्मेल और गाढ़ापन रहता है, तो मुझे ऐसा डाउट है कि हो सकता है आपके पेशाब में इन्फेक्शन हो।
जी।
तो आप हो सके तो आप आपके आसपास कोई नेफ्रोलॉजिस्ट है उनको दिखाइए, या आप यहाँ भी आ सकते हैं। आपकी एज के हिसाब से हमें आपकी कुछ और जांचें करनी है, जैसे कि कल्चर है, आपका अल्ट्रासाउंड है। अगर आपकी उम्र ज़्यादा है तो आपका प्रोस्टेट का प्रॉब्लम भी हो सकता है, उसकी भी हमें जांच करनी पड़ेगी। तो यह कुछ कारण है जिसका निदान आ, और उपचार हमें आपका करना चाहिए।
जी डॉक्टर गणेश, ये भी मैं आपसे जानना चाहूंगा, गुर्दा रोगियों की अगर हम खासतौर पे बात करें तो उन्हें किस तरह के प्रिकॉशंस, किस तरह की सावधानियां बरतनी चाहिए खासतौर पर गुर्दा रोगियों को?
हाँ, देखिए जैसे मैं बता रहा हूँ कि अगर आपको किडनी की बीमारी है तो भारत में करीबन सात से दस प्रतिशत लोग हैं जिनको किडनी की बीमारी है, मगर सभी लोग जो है आ, किडनी के लिए जो उपचार है जैसे कि डायलिसिस है और ट्रांसप्लांट, इसका लाभ नहीं उठा पाते हैं।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे लोगों को यह लाभ उठाने में दिक्कतें होती है कि किसी को पैसे की कमी है, कहीं पे ये उपचार उपलब्ध नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में अगर गुर्दा रोगियों की बीमारी हमें शुरुआती दौर में अगर पकड़ी जाए तो उस कंडीशन में कुछ बीमारियां होती है जिनको पूरी तरीके से हम ठीक कर सकते हैं और कुछ बीमारियां होती है जिनमें अगर हम दवा करें, इनकी इनका प्रॉपर उपचार करते हैं तो जो किडनी की कार्य जो कार्यक्षमता कम होती है इसको हम घटने के दौर को कम कर सकते हैं, ताकि जो डायलिसिस है और ट्रांसप्लांट इसकी नौबत ना आए या फिर इसको हम समय को लंबा कर सकते हैं।
हम्म। ज़रूर आपने ठीक बात कही है। डॉक्टर गणेश, हम ये भी जानना चाहेंगे कि ख़ास तौर पर मधुमेह की हम बात करें और उच्च रक्ताप रक्तचाप की बात करें, हाई ब्लड प्रेशर, ऐसे रोगियों को आखिर किस तरह की सावधानी, किस तरह का प्रिकॉशंस बरतना चाहिए? क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर की हम समस्या देखते हैं अमूमन 45 साल के ऊपर की उम्र के जो लोग होते हैं उन्हें अमूमन अधिकांश पाई जाती है। तो मधुमेह और उच्च रक्तचाप के रोगियों को क्या प्रिकॉशंस बरतना चाहिए?
देखिए, अगर आप डाटा देखेंगे कि जो किडनी की बीमारी के पेशेंट हैं जिनको डायलिसिस या ट्रांसप्लांट हो रहा है, तो 50% से ज़्यादा लोगों को किडनी जो है किडनी ख़राब होने का कारण होता है मधुमेह, डायबिटीज़।
हम्म। हम्म।
तो खासकर जिन लोगों को डायबिटीज़ है उनको कुछ प्रिकॉशंस है वो मेंटेन करने होते हैं कि आप आपका वज़न कम रखें, जैसे कि आहार हमने बताया है उस तरीके का आहार आप खाने में लें, नमक कम करें, आपका शुगर आपको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका शुगर कंट्रोल नहीं है तो आपको किडनी की बीमारी होने की बहुत संभावनाएं हैं। आपको आपका ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल रखना है, डॉक्टर ने बताई हुई वो दवा सभी खानी है जिससे आपका डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर दोनों कंट्रोल रहे।
हम्म।
दूसरी चीज़ होती है, इन मरीज़ों को साल में एक बार अपने पेशाब में प्रोटीन की मात्रा कितनी आ रही है इसका जांच, क्रिएटिनिन का जांच और EGFR का जांच ज़रूर करवाना चाहिए और नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। और दूसरा है कि अपने आँखों की जांच भी करवा ले ताकि आपके आँखों पे भी डायबिटीज़ का कितना असर हो रहा है यह आपको पता चल पाए, ताकि आपकी बीमारी शुरुआती दौर में हम पकड़ सकें।
हम्म।
और शुरुआती दौर में अगर डायबिटीज़ से किडनी ख़राब हो रही है और ये बीमारी पकड़ी जाती है तो इसका इलाज संभव है, आपको डायलिसिस और ट्रांसप्लांट की नौबत नहीं आएगी।
हम्म। ये बहुत अच्छी बात आपने बताई, क्योंकि हम अमूमन देखते हैं डायबिटीज़ यानी मधुमेह और हाई ब्लड प्रेशर से ग्रसित कई मरीज होते हैं और जाहिर है कि उन्हें ये ख्याल रखना चाहिए कि उनका वज़न नियंत्रण में हो, वज़न कम हो, खासतौर पर नमक वो कम खाएं और शुगर लेवल जो है वो कंट्रोल में रखें। एक कॉलर इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं, धनराज जी हमें फ़ोन कॉल कर रहे हैं जयपुर से। धनराज जी, स्वागत है आपका इस कार्यक्रम में, सवाल पूछें अपना।
जी हाँ, मेरा क्रिएटिनिन जो है वो टू है सर।
हेलो।
हाँ।
जी।
ट्रू क्रेटिनिन है और इसमें पेशाब में झाग आती है।
अच्छा धनराज जी, आपको शुगर की बीमारी है, डायबिटीज़ है आपको?
हाँ, शुगर है।
हाँ, तो देखिए क्या है, ये जो आपका दो क्रिएटिनिन है और आपके पेशाब में झाग आ रहा है, ये डायबिटीज़ की बीमारी की वजह से हो सकता है। तो अभी आपकी जो बीमारी है शुरुआती दौर में ही है, तो मेरी आपको सलाह रहेगी कि आप आपके नेफ्रोलॉजिस्ट से ज़रूर मिलिए और आपको आपका शुगर, ब्लड प्रेशर कंट्रोल रखना है और डॉक्टर ने जैसे आपके बताइए वो दवाई खानी है और आप कोई अल्टरनेटिव मेडिसिन इसके लिए ना लें, ये मेरी आपको सलाह रहेगी। नहीं तो आपका जो किडनी का ख़राब होने का जो ये है प्रमाण, वो बहुत जल्दी होगा।
बिल्कुल ठीक कहा डॉक्टर गणेश ने। जाहिर है कि इसके पहले भी वो बता रहे थे कि शुगर लेवल आपका कंट्रोल में रहे, नमक आप कम खाएं, अपना वज़न नियंत्रित रखें, ये इस तरह की कुछ बेसिक सावधानियां भी आपको ज़रूर बरतनी चाहिए। डॉक्टर गणेश, ये भी हम जानना चाहेंगे, सीकेडी के जो रोगी होते हैं ये आखिर किस किस्म के, किस तरह के रोगी होते हैं और इन्हें किस तरह की सावधानी बरतनी चाहिए सीकेडी के रोगियों को?
देखिए क्या है, सीकेडी के जो पेशेंट होते हैं तो इनको किडनी की बीमारी तो हो चुकी है और सीकेडी एक नाइलाज बीमारी है।
हम्म।
आ, इसमें एंड स्टेज में हमें डायलिसिस या गुर्दा प्रत्यारोपण ही करना होता है, मगर शुरुआती दौर में हम अगर सीकेडी पेशेंट्स को आ, कुछ दवाइयों और कुछ सावधानियों के चलते इस बीमारी को हम लंबा खींच सकते हैं ताकि इनको डायलिसिस और ट्रांसप्लांट की ज़रूरत जल्दी ना पड़े। जैसे कि इन मरीज़ों को आपके खुद के नेफ्रोलॉजिस्ट से रेगुलरली मिलना चाहिए, जो बताई गई है दवाएं वो खानी है। अगर इनको डायबिटीज़ है और ब्लड प्रेशर की शिकायत है, उच्च रक्तचाप है, तो वो कंट्रोल में रहना ज़रूरी है। खाने में जैसे कि मैंने बताया कि नमक का सेवन कम करें और प्रोटीन की मात्रा भी अगर आपको किडनी की बीमारी है और आप डायलिसिस में नहीं है तो आपको थोड़ी कम रखनी चाहिए। रेगुलर व्यायाम करते रहे और समय-समय पे आपको खून की जांचें करवानी बहुत ज़रूरी है ताकि हमें उससे अंदाज़ा हो जाता है कि आपकी बीमारी आ, किस गति से आगे बढ़ रही है और हमें कुछ और इलाज करने की ज़रूरत है। तो यह ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। सावधानी ही हमारी एक बेसिक हम कह सकते हैं स्टेज है जिस पर हमें खास ध्यान रखना चाहिए, खास फोकस रखना चाहिए। डॉक्टर गणेश, ये भी हम जानना चाहेंगे, पॉलीसिस्टिक गुर्दा रोग की हम बात करें तो आखिर इसके शीघ्र निदान की आखिर क्या बात, शीघ्र निदान क्या है और इसके उपचार किस तरह से होते हैं?
देखिए, पॉलीसिस्टिक किडनी डिसीज जो है एक अनुवांशिक बीमारी है जो आपको पैदाइशी रहती है और ये फैमिलीज़ में रन करती है कि अगर आपको पॉलीसिस्टिक किडनी डिसीज़ की बीमारी है तो हो सकता है आपके फादर को, आपके अंकल को या आपके भाई बहन या बच्चों को भी ये बीमारी हो सकती है। तो यह बीमारी एक नाइलाज बीमारी है और अमूमन ये बीमारी जो है 40 या 50 की उम्र में आ, समझ में आती है, तब तक ये बीमारी के कोई लक्षण नज़र नहीं आते हैं। अगर तो मेरी सबसे पहले सलाह तो आपको ये रहेगी कि अगर किसी के घर में पॉलीसिस्टिक किडनी की बीमारी है तो वह अपने घर के सभी मेंबर्स का जो उनसे नियर रिलेटेड है उनका अल्ट्रासाउंड स्क्रीनिंग ज़रूर करवा लें। और समय समय पे जिन लोगों को नहीं है लेकिन फैमिली हिस्ट्री है तो उन लोगों ने करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा होता है इस बीमारी में, जैसे कि मैंने बताया है कि ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। आपका ब्लड प्रेशर 130/80 के नीचे ही रहना ज़रूरी है।
हम्म।
इसके लिए आपको रेगुलर आपका ब्लड प्रेशर चेक करते रहना है, घर पर नमक कम खाना है, बताई हुई दवाई ये खानी है। पॉलीसिस्टिक किडनी डिसीज़ की बीमारी में कुछ बीमारियाँ होती है जो उस किडनी में हो जाती है, जैसे कि पेशाब के रास्ते का संक्रमण जो बार बार हो सकता है, और गुर्दे में पथरी बनना, यह भी इस बीमारी में बार बार पाया जाता है।
हम्म।
अगर आपको ऐसी कोई समस्याएं नज़र आती है तो आप जाकर आपके नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलिए, उसका इलाज कराइए। अगर आप इसका इलाज ना करा कराए तो हो सकता है कि आपकी किडनी बहुत जल्द एंड स्टेज में पहुंच जाए और आपको डायलिसिस की ज़रूरत पड़े।
चलिए, फिलहाल हमारे साथ इस वक्त एक कॉलर जुड़ गए हैं जो फ़ोन कॉल कर रहे हैं भोपाल से। योगेश जी हमें सवाल पूछना चाह रहे हैं फ़ोन कॉल करके। योगेश जी, क्या सवाल है आपका?
जी, मेरी किडनी दोनों खराब हैं,
हम्म। जी।
लेकिन मेरा ब्लड प्रेशर बहुत हाई रहता है, बहुत दवाई करा रहा हूँ, उसके बाद भी लो नहीं हो पा रहा है।
कितनी उम्र है आपकी?
ये बयालीस।
जी, डॉक्टर गणेश।
ठीक है योगेश जी, देखिए आपका अगर ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा है और किडनी भी ख़राब है तो मेरे हिसाब से यह आपको किडनी की वजह से भी हो सकता है या आपकी किडनी ब्लड प्रेशर की वजह से ख़राब हुई है। तो बहुत सारी दवाइयाँ होती है जिससे हम ब्लड प्रेशर कंट्रोल कर सकते हैं। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप दवाई भी खा रहे हो और अगर डॉक्टर को दिखा रहे हो तो आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो मेरी सलाह आपको ये रहेगी कि आप अगर भोपाल में हैं तो एक बार हमारे अस्पताल भी आ सकते हैं, या आप जिसे दिखाते हैं उन डॉक्टर से आप दोबारा मिलिए।
हम्म।
ब्लड प्रेशर की कुछ मेडिसिन है वो एडजस्ट करनी ज़रूरी है, और आप खाने में नमक का सेवन बहुत कम करिए, क्योंकि अगर नमक आप ज़्यादा खा रहे हो और आपका गुर्दा ख़राब है तो आपका ब्लड प्रेशर दवाई लेने के बावजूद भी बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। तो ये दो चीज़ें करिए और फिर नहीं होता है तो हमें बताइए।
चलिए ठीक, एक और कॉलर हमें कॉल कर रहे हैं प्रोग्राम में, अली अहमद हमें फ़ोन कॉल कर रहे हैं बुरहानपुर से। अहमद साहब, क्या सवाल है आपका?
सर वो मिसेस को पेशाब की बहुत प्रॉब्लम है सर।
जी, क्या उम्र है आपकी?
मेरी नहीं, मेरी मिसेस की।
जी।
Thirty thirty two.
जी, डॉक्टर गणेश।
आ, अली जी क्या प्रॉब्लम है आपने बताइए, मुझे सुनाई नहीं दी।
सर मेरी मिसेस का प्रॉब्लम है, उनको पेशाब बार बार आता है, शुगर पेशेंट है वो।
अच्छा हाँ, शुगर पेशेंट है ना। हाँ, तो देखिए शुगर पेशेंट है तो आ, हो सकता है उनका शुगर कंट्रोल नहीं है। अगर शुगर के मरीज़ों को पेशाब बार बार आ रहा है तो ये लक्षण होते हैं कि आपका शुगर अनकंट्रोल्ड है। तो आप शुगर की दवाइयाँ थोड़ी एडजस्ट करके प्रॉपर लीजिए और एक बार उनके पेशाब की जांच भी कराइए। हो सकता है कि उनको पेशाब का इन्फेक्शन भी हो, क्योंकि शुगर के मरीज़ों में बार बार पेशाब का इन्फेक्शन होता है।
तो ये दो चीज़ें आप करिए।
चलिए फिलहाल एक और सवाल मेरे जो जहन में आ रहा है डॉक्टर गणेश, हम देखते हैं कि अमूमन बड़ों के अलावा बच्चों में भी खासतौर पर यूरिन इन्फेक्शन हम देखते हैं जिसे यूटीआई कहते हैं। तो बच्चों में जब यूरिन इन्फेक्शन होता है तो जाहिर है उनके पेरेंट्स जो हैं, पालक जो हैं, वो काफ़ी चिंतित होते हैं। यूटीआई के शीघ्र निदान की हम बात करें तो क्या इसका शीघ्र निदान है और उपचार के लिए पेरेंट्स को खासतौर पर अपने बच्चों के लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, बच्चों में यूटीआई जो है बहुत कॉमन होता है और उसके सिम्टम्स बड़ों के मुकाबले थोड़े अलग होते हैं। जैसे कि आपके बच्चे को अगर बार बार बुखार आ रहा है और तेज़ ठंड लग के पेशाब करते हुए अगर बच्चा रोता है, पेशाब में जलन बता रहा हो या उसको भूख कम लग रही हो, वज़न कम हो रहा है, तो ये हो सकता है कि आपके बच्चे के पेशाब में इन्फेक्शन हो। तो बच्चों में पेशाब का जो इन्फेक्शन होता है उसका तुरंत निदान और उपचार करना बहुत ज़रूरी है। अगर इसके उपचार में और निदान में अगर देरी हो जाए तो हो सकता है भविष्य में ये आपके किडनी पे, गुर्दे पे असर करे और आपका गुर्दा फेल हो जाए, इससे आपको ब्लड प्रेशर की शिकायत भी हो सकती है। और अमूमन 50% से ज़्यादा बच्चों में जिनमें गुर्दे का इन्फेक्शन होता है, पेशाब के रास्ते का इन्फेक्शन, इनमें कुछ आजन्म पेशाब के रास्ते में दिक्कतें होती है, जिनको हमें डायग्नोस करना, जिनका उपचार और निदान दोनों बहुत ज़रूरी हो, क्योंकि अगर ये हम ना कर पाए तो भविष्य में बच्चों की गुर्दा खराब होने का बहुत ज़्यादा डर होता है।
हम्म। बिल्कुल ठीक कहा आपने। इस वक्त एक और कॉलर हमें कॉल कर रहे हैं, अजहर जी हमें फ़ोन कॉल कर रहे हैं। अजहर जी, कहाँ से कर रहे हैं आप फ़ोन कॉल?
जी मैं केवलाई से बोल रहा हूँ सर नमस्कार।
जी स्वागत है आपका कार्यक्रम में, सवाल पूछें अपना।
सर मुझे पंद्रह साल से शुगर है मान के चलिए पंद्रह साल का तब था जब से शुगर है मुझे।
हम्म
इंसुलिन लगती है।
हम्म और क्या समस्या है आपकी?
जी। तो मतलब सर यही है पंद्रह साल से इंसुलिन लग रही है उसके लिए कुछ।
इसका कुछ सोल्यूशन चाह रहे हैं डॉक्टर गणेश।
अजहर जी, आपकी उम्र कितनी है अभी?
जी तैंतीस साल।
सैंतीस साल है। तो देखिए, आपको पंद्रह साल से इंसुलिन लग रही है और सैंतीस साल उम्र है, तो आपको मेरे हिसाब से टाइप वन डायबिटीज़ है, तो आप और इंसुलिन भी ले रहे हैं, तो मेरी आपसे सलाह ये रहेगी, जैसे कि मैंने कार्यक्रम में शुरुआती कार्यक्रम में बताया है कि आपको आपकी शुगर कंट्रोल रखना बहुत ज़रूरी है और आपको इंसुलिन लेते रहना है। शुगर आपकी जो है एच बी ए वन सी होता है जो सात से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, ठीक है। और दूसरी आपसे मेरी सलाह रहेगी कि आपका ब्लड प्रेशर जो है वो भी कंट्रोल रहना है। आप आहार जैसे कि हमने कार्यक्रम में बताया है उस तरीके से ले कि आपको नमक का सेवन कम करना है, प्रोटीन की मात्रा कम रखनी है और आपको डेली एक्सरसाइज करना है, फिट रहना है। और तीसरी सलाह मेरी आपसे ये रहेगी कि डायबिटीज़ के मरीज़ों को हर साल एक बार गुर्दा गुर्दे के बारे में जो जांचें होती है वो करवानी बहुत ज़रूरी होती है, जैसे कि क्रिएटिनिन है, ई जी एफ आर और यूरिन में पेशाब पेशाब में आपके प्रोटीन कितना आ रहा है, ये जांचें करनी बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। एक और कॉलर हमें फ़ोन कॉल कर रहे हैं छत्तीसगढ़ के रायपुर से, धनगर जी हमें सवाल पूछना चाह रहे हैं फ़ोन कॉल करके। धनगर जी स्वागत है आपका, क्या सवाल है आपका?
सर जी मुझे बीपी मेरा हाई है है ना, बीपी हाई रहता है और थोड़ा प्रोस्टेट की भी शिकायत है, तो बीपी कंट्रोल होता नहीं है।
हम्म। हम्म।
नीचे का बीपी जो है ना सौ से कम नहीं हो पाता है, हाई ऊपर का बीपी तो 140-45 रहता है, नीचे का 100 के लगभग रहता है। मैं जब भी टेस्ट कराया हूँ इससे कम हुआ ही नहीं है, तो इसके लिए क्या करें?
हाँ, देखिए धनगर जी, आपका वज़न कितना है अभी?
मेरा वजन है सर सेवेंटी।
सेवेंटी के जी है, तो आपको मेरे हिसाब से सबसे पहली चीज़ करनी है कि आपको आपका वज़न थोड़ा पाँच किलो कम करना चाहिए, पाँच से दस किलो। दूसरी चीज़ है, आप खाने में नमक कितना खाते हैं, खाने में आप नमक कम खाइए और डेली एक्सरसाइज करिए, ठीक है। और आप बता रहे हैं कि आपके ऊपर का बीपी, सिस्टोलिक बीपी जो 140 रहता है और नीचे का डायस्टोलिक है जो 100 रहता है, तो आप बिल्कुल ना घबराएं, क्योंकि क्या होता है कुछ मरीज़ों में डायस्टोलिक बढ़ा हुआ रहता है, लेकिन हमें घबराने की बात नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है ऊपर वाला बीपी, जिसे सिस्टोलिक बीपी कहते हैं। अगर वो आपका 140 130 है तो आप जो दवाई आपको डॉक्टर साहब दे रहे हैं आपके, वो आप कंटिन्यू करिए। और गुर्दे की जैसे मैंने बताई है आपको हर छः महीने से एक साल में जांच करवानी ज़रूरी है, क्योंकि आपको प्रोस्टेट का भी प्रॉब्लम है और प्रोस्टेट की प्रॉब्लम के लिए आप वही आसपास कोई आपके यूरोलॉजिस्ट है या नेफ्रोलॉजिस्ट है उनको मिलिए, क्योंकि आपको दो बीमारियां हैं जो आपके गुर्दे पे असर कर सकती है, जैसे कि ब्लड प्रेशर और बी प्रोस्टेट की प्रॉब्लम।
चलिए ठीक। फिलहाल एक कॉमन सवाल डॉक्टर गणेश मैं जो देखता हूँ अक्सर सुनने में आता है, चूंकि हम किडनी से संबंधित बीमारियों पर आज चर्चा कर रहे हैं, अक्सर वयस्कों में, एडल्ट्स में ये शिकायत रहती है कि बार बार उन्हें उन्हें यूरिन आती है, हर घंटे दो घंटे में उन्हें बार बार यूरिन आती है, वो परेशान रहते हैं। इस यूटीआई से आखिर कैसे बचा जा सकता है, क्या इसके रीजन से और कैसे बचा जा सकता है?
हाँ देखिए क्या होता है, जनरली अडल्ट्स में यूटीआई का कारण होते हैं मुख्यतः डायबिटीज़ या फिर आपके पेशाब के रास्ते में कहीं स्टोन बना हो या पत, जैसे कि पथरी, या फिर आपको प्रोस्टेट की समस्या है। तो ऐसे कंडीशन में वयस्क लोग इन बीमारियों को, बीमारियों के लक्षण को जनरली नेगलेक्ट कर देते हैं कि इस पर ध्यान नहीं देते हैं। तो मेरी उनसे सलाह रहेगी, अगर आपको इन चीज़ों में से कोई बीमारी है या आपको पेशाब में इन्फेक्शन का सिम्टम्स आ रहे हैं, लक्षण आ रहे हैं आपको, तो आप नेफ्रोलॉजिस्ट को मिलिए, आपके उसका इलाज कराइए, निदान कराइए पूरा, क्योंकि भविष्य में ये चीज़ें आपको गुर्दा रोग के रूप में कन्वर्ट हो सकती है।
हम्म। डॉक्टर गणेश, ये भी हम जानना चाहेंगे, बीपीएच की हम बात करें तो सौम्य प्रोस्टेटिक हाइपरट्रॉफी जो है बीपीएच, इसका उचित प्रबंधन क्या है?
हम्म, हम्म। हाँ, देखिए, जैसे बढ़ती उम्र के साथ में प्रोस्टेट का जो प्रॉब्लम है बहुत कॉमन है। अमूमन साठ साल के बाद में करीबन साठ सत्तर प्रतिशत लोगों को प्रोस्टेट की प्रॉब्लम होती है। तो आ, लोग इससे इसके जो लक्षण हैं, प्रोस्टेट बढ़ने के लक्षण, इसको नेगलेक्ट करते हैं, इस पर ध्यान नहीं देते हैं।
हम्म।
तो धीरे धीरे ये करती है कि आपको इसके वजह से यूरिन पेशाब के रास्ते का संक्रमण होना, जिसे यूटीआई कहते हैं, और गुर्दा फूल जाना और गुर्दा पूरा ख़राब हो जाना और डायलिसिस की ज़रूरत पड़ना, ये बीमारियां हो सकती है।
हम्म।
तो अगर आपको प्रोस्टेट के लक्षण आ रहे हैं तो आप शुरुआती दौर में ही इसका इलाज कराइए, इसको रोकना बहुत आसान है, ताकि भविष्य में आपको और आपके गुर्दे को दोनों को बचाए रखें।
हम्म। चलिए, तमाम अलग-अलग सवालों के आपने जवाब दिए और मैं उम्मीद करता हूं कि दर्शकों के मन में जो जिज्ञासा थी, जो सवाल थे, जाहिर है कि वो एक अलर्ट भी होंगे और काफ़ी जानकारी उन्हें शो के जरिए मिली होगी। डॉक्टर गणेश, बहुत संक्षिप्त में जाते जाते, चूंकि समय की कमी है, क्या एडवाइस, क्या मैसेज तमाम दर्शकों को आप देना चाहेंगे?
देखिए, मेरा आपको यही मैसेज रहेगा कि जिन मरीज़ों को गुर्दा रोग नहीं है, उन लोगों ने, मैंने जैसे बताया है कि आपके वज़न पर कंट्रोल रखें, एक संतुलित आहार खाइए, पानी अच्छा पीना चाहिए, नमक की कमी है और बार-बार आपके गुर्दे की साल में एक बार तो भी जांच करवानी चाहिए।
हम्म।
और जिन रोगियों को किडनी की बीमारी है तो उनको हताश होने का कोई कारण नहीं है। अगर आपके शुरुआती दौर में बीमारियां पकड़ी जाती है और आप दवाई रेगुलरली लेते हैं तो हम इस बीमारी को वही रोक सकते हैं और डायलिसिस और ट्रांसप्लांट की ज़रूरतों को हम धीमा कर सकते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और इसी के साथ फिलहाल हम उम्मीद करते हैं कि तमाम सवालों के जो जवाब डॉक्टर गणेश ने दिए हैं, ज़रूर एहतियात के तौर पर आप उनका ख्याल रखेंगे। डॉक्टर गणेश, आप उपस्थित हुए इस कार्यक्रम में और आपने समय निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
तो इसी के साथ हमारी खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। एक बार फिर कल हाजिर होंगे हम एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर और बताएंगे आपको उसके उपाय। दीजिए इजाजत, नमस्कार।